जो इशू परमेश्वर के नाम से मैं आपका स्वागत करते हैं इस दिन आज आप पढ़ेंगे प्रवक्ता ग्रहनता दियाई 17 परसंग्या 21 और 22 पाप छोड़ कर सर्वोच इश्वर के पास लोट जाओ उससे प्रातना करो और उससे अप्रसंद मत किया करो मेरे भाई और बेनों परमेश्वर का वचन आज हम सब जन से कह रहा है कि पाप छोड़ दो प्रातना करो परमेश्वर को दुख मत दो आज मेरे भाई और बेनों अपने जीवन के अंदर जाकर देखेंगे बले हम प्रातना तो कर रहे हैं बले हम परमेश्वर के पास तो है कि हम सच्ची में उसके पास है कि हमारे रिदे में भाई और बेनों इतना चोट रहता है कि हम हर एक जन को माफ तो कर देते लेकिन जब वो हमारे सामने आते है हमारे रिदे के अंदर वो हंकार आ जाता है हमारे रिदे के अंदर वो नफरत आ जाता है क्योंकि हम उन्ने पुरने रूप से माफ नहीं किये शमा नहीं किये है हमारा छोटा पाप जूट बोलने का पाप हमारा छोटा पाप वहंकार का पाप हर एक चीज जो हमें परमेश्वर से दूर लेके जाता है आज वचन हमें किता है कि हर एक चीज छोड़ दो अगर हम लोगों को शमा नहीं कि आज का मौका है शमा करते ने खीड़ी क्योंकि जिस प्रकार हमने कल परमेश्वर ने हमारे लिए आयूते किया है हर एक चीज का अधिकार दिया गया है तो जब हम पुरने रूप से अपने आपको पाप से मुक्त कर देते हैं वो उस चीज हम में मिलता है क्योंकि हम अपने जीवन को उसके वच्चन के अनुसार चलाते हैं जब तक हम अपने जीवन को परमेश्वर बच्चन नहीं चलाएंगे हमारा जीवन में बदलाव नहीं आएगा वेले हम कितने लोग से hai रखा ले अपने सर पे कितने लोग से भी प्रातना करवा ले कितना रोजरी बोल दे कितना गुटना टेक ले लेकिन फिर भी पाप भरा जीवन जीरे मेरे भाईयर बेनों बदलाव नहीं आए बचन कहता है कि परमेश्वर के पास आओ वो तुम्हारे पास हमें उसके पास जाना है बदल कर बचन कहता है जैसे भी हो मेरे पास आओ और हर एक चीज को छोड़ दो हमें हर एक चीज को छोड़ना है मेरे भाईयर में पुरने रूफ से बदलना है तो आज हम बदलने के लिए परातना करेंगे हर एक चीजों को छोड़ने के लिए प्रात्ना करेंगे इस समय हम अपने आखों को बंद रखकर अपना पूरा ध्यान परमेशुर क्यों लगाएंगे है पिदा परमेशुर इस दिन के लिए धनिवाद देते हैं सुन्दर वचन के लिए धनिवाद देते तेरा वचन के ताय परमेशुर के हर एक चीज को छोड़ कर तेरे पास आना है तो आज परमेशुर हम अपने रिदे के अंदर जाक कर देखेंगे आज परमेशुर हमारे रिदे के अंदर अगर हमने कितने लोग को शमा किया लेकिन पुरने रूप से अभी तक पकड़ कर रखे उस चीज को, आज उस सब चीजों को हम छोड़ते हैं, हमारे हर एक पापो को छोड़ते हैं, हमारे हरे गलतियों को छोड़ते हरे जन जो परमेशर हमें रिदे में छोट पहुचाया है, वो सब चन को अपने रिदे के अंदर से हटाते हैं परमेशर, हर एक चीज को छोड़ते हैं, कि कि परमेशर हमें तुझ से प्यार करना है, तेरे चैसा बनना है, जो अधिकार तुने हमारे लिए रखा गया, वो अधिकार को पाना है, जो परमेश्वर तरह वचन केता है कि जिस प्रकार हर एक चीज तेरी और से बनाए गया, तेरे द्वारा बनाए गया और तुझ में बनाए गया तो परमेश्वर इस रिद्य को पुर्ण रूप से तुझ में बना तेरे नया पुर्ण रूप से लहू से धो कर उसको नया बना परमेश्वर के पुर्ण रूप से हम परमेश्वर तेरे वच्छन के अनुसार जी सके और हर एक चीज परमेश्वर तेरे राचे के अनुसार कर और यही प्रात्ना प्रमेश्वर तेरे नाम से सुबह मांगते हैं कबूल करते हैं आमेन जैश्य